साथ्यों किसानों के नाम पर गांग गांग गरगर जाकर कैसे उन्होंने वोट भांगे थे यह आपको भी आद होगा कहा था दस दिन के भीतर पूरा कर्जमा आप कर देंगे और भी कहते दे छोटे बच्चों को जैसे मास्टर जी पढ़ा दे ने एक दो तीन हुआ था ने से दस जीन को पउधा किसको कहते हैं प्वेड किसको कहते हैं इसका ज्यान नहीं है वर खेती और किसाने के विशे सग्ये बनकर यहां के लोगों थे बड़े-बड़े भाइदे कर रहे थे फिर याज करिए क्या कहा था दस दिन में पुरा कर्ज माप नहीं किया तो मुख मंत्री को पूरी तरह से जरूर बिदल दूँगा क्या कर्ज माप हुआ क्या जरा पूरी ताके दे बताईए किसानों का पूरा कर्ज माप हुआ क्या कर्ज माप हुआ क्या पांच बार बोली ये कर्ज माफ हुआ क्या कर्ज माफ हुआ क्या किसानों का कर्ज माफ हुआ क्या किसानों का कर्ज माफ हुआ क्या किसानों का कर्ज माफ हुआ क्या अगर कर्ज माफी नहीं हुआ तो मुख्यमंत्री तो जुरूर बदल गया होगा क्या बढ़ला है क्या मुख्यमंत्री बढ़ला है क्या उन्होंने जिसको बिठाया था वो ही है ना जिसने वादा किया था वो ही है ना अब बताइए ये मतब प्रदेश के लोगों के साथ बादा खिला भी है के नहीं है यह आपके आँख में दूल जोकी कि नहीं जोकी ये जुट बोलने में माहिर है के नहीं है ये लोगों को मुरख बनाने का खिल खिलते हैं के नहीं खिलते हैं भाई और बेहनों इनको ना किसान की फिक्र है ना उन्हें जवान की और नहीं उनको देश के नवजवान की चिन्ता है इन्हें सिरफ दोखा देना आता है धार को भी इन लोगों ने हमेशा दोखाई दिया है आप मुझे बताईए इंदोर दाहोद रिल लाइन का भूमी पुजान 2008 में किया गया था किया गया था कि नहीं उसके बाद वो भूल गय रही है वादा खिलापी की नहीं की कि आपके पीट में छुरा भोका कर नहीं भोका अब हमारी सरकार इस काम को पुरा कर रही है बाए जब सिवराज जी की सरकार या थे तो विकास के बहुत से कार्य हुए थे उनकी सरकार के जाने के बाद और कॉंगरेस सरकार के आने के बाद अम्मद्द प्रदेश की क्या स्थिती है आप और यहां के लोग खूद महसूस कर रहे हैं